नमस्कार welcome back to your own channel Wealth SaGa thirteen of October 2024 Sunday का दिन Nifty Weekly View में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जिसमें कि सिर्फ निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक की नहीं, कुछ stocks को भी स्टडी करेंगे, गोल्ड और सिल्वर के चार्ट्स को भी स्टडी करेंगे, क्रूड पर भी नज़र डालेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपसे किसी भी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। Let's go. दोस्तों, इसके पहले जो चार्ट लगा हुआ था वो भी गोल्ड का ही चार्ट था, लेकिन वो इंटरनेशनल करेंसीज का चार्ट था, डॉलर के अगेंस्ट था। अब दोस्तों, ये जो करेंसी आपको दिखाई पड़ रही है वो है इंडियन रुपी। लास्ट वीक भी हमने आपको ये चीज़ डिस्कस करी थी कि गोल्ड पे जो व्यू निकल करके आ रहा है वो अभी भी बुलिश है and gold presently trading at 76,300। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं, गोल्ड में जनरली टेंडेंसी होती है कि वो अपने 50 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के आसपास आने की कोशिश करता है। तो जैसे कि आपने देखा कि निफ्टी फिफ्टी, पार्डन, गोल्ड अपने 50 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के आसपास आने की कोशिश ज़रूर कर रहा था, but somehow it could not go exactly at 50 day exponential moving average, और इनफैक्ट उसके ऊपर से ही थोड़ा सा अपसाइड uh, होना शुरू हो चुकी है। ना अगर आप मुझसे पूछें कि क्या लेवल्स दिखाई पड़ रहे हैं, so as far as the chart goes, तो चार्ट पे तो काफ़ी बुलिश व्यू निकल करके आ रहा है और 77,800 के लेवल्स तक आते हुए दिखाई पड़ रहे हैं इन गोल्ड। अब दोस्तों 77,800 के लेवल्स आपको अगले आने वाले एक दो दिनों में नहीं बल्कि कुछ हफ्तों में आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं। प्रेजेंटली जो गोल्ड ट्रेड कर रहा है वो कर रहा है 76,300 के आसपास। और वैसे भी फेस्टिवल में क्या होता है, डिमांड वगैरह बढ़ती है, although gold is not regulated by the local demand और लोकल प्राइस, क्योंकि gold is an international currency. मैं गोल्ड को कभी भी एज अ मेटल नहीं देखता हूँ, मैं इसको एज अ करेंसी देखता हूँ। और दोस्तों अभी फ़िलहाल अभी आपको गोल्ड में जो लेवल दिखाई पड़ रहा है 76,300, ये तो फिर भी धीरे से बढ़ा है। अगर बाई चांस आरबीआई इंटरेस्ट रेट को रिड्यूस कर देती तो यहाँ पर एक मैसिव मूवमेंट आपको गोल्ड का दिखाई पड़ता, क्योंकि इंडियन करेंसी की वैल्यू डिग्रेड होती अगर आरबीआई इंटरेस्ट रेट को रिड्यूस करता तो। बट आरबीआई ने बड़ा ही स्मार्ट मूव खेला और अल्टीमेटली उन्होंने इंटरेस्ट रेट को रिड्यूस ना करके अपनी इंडियन करेंसी की स्ट्रेंथ को मजबूत करने की अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है। लेकिन दोस्तों जहाँ तक मुझे लगता है RBI if not this meet then probably December वाली मीट में इंटरेस्ट रेट को रिड्यूस करना ही पड़ेगा, क्योंकि करेंसी मजबूत होना इज़ वन थिंग, ये भी ज़रूरी है, लेकिन foreign participation, foreign investment India में आना ये भी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जैसे ही आरबीआई ने अपने इंटरेस्ट रेट को रिड्यूस नहीं किया, इंडिया का जो मनी फ्लो है वो बाहर जाने लगा है बहुत तेज़ी से, स्पेशली चाइनीज़ इकोनॉमी में पैसा जाने लगा है। सो आरबीआई पे के पास uh, कोई ऑप्शन नहीं है, they have to reduce the interest rate to ensure that foreign investment keeps coming in India. Silver भी तेज़ी पकड़ रहा है, there is no sign of weakness on silver chart as well. In fact अगर आप सिल्वर के चार्ट को देखें तो यहाँ पर एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है, जो कि एक बहुत ही बुलिश साइन होता है। और यहाँ से सिल्वर अगर आप देखें तो एक मैसिव अपसाइड के लिए तैयार है। So I want you to study this gold and silver, और अगर आप इसमें फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं सो प्लीज़ अपने इन्वेस्टमेंट को री सर्च करने के बाद ही इन्वेस्टमेंट करें। ओवरऑल अगर आप मेरा व्यू पूछें तो my view in gold and silver both is very positive. In fact crude भी दोस्तों अगर आप देखें तो 64 डॉलर पर बैरल, 65 डॉलर पर बैरल के आसपास पहुंच गया था। और उसके बाद क्या हुआ, ईरान इसराइल वॉर और वो गर्मा गर्मी गहमा गहमी और कुल मिलाकर के फिर से क्रूड को ये 80 डॉलर पर बैरल के आसपास लेकर के आते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। दोस्तों दुनिया में कितनी, कितने लोग मर रहे हैं, दुनिया में क्या तबाही मच रही है, उससे लोगों को कोई लेना देना नहीं है। वर्ल्ड में जो, जो क्रूड के बड़े प्लेयर्स हैं, ultimately what they want is कि क्रूड का प्राइस ऊपर रहना चाहिए। और वो कैसे रहेगा, by short supply, by creating nuisance where the crude production takes place. Notwithstanding दोस्तों अगर आप देखें तो क्रूड में तेज़ी बरकरार रहने की उम्मीद है, क्योंकि क्रूड अपने 50 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर जा चुका है और धीरे धीरे क्रूड डॉलर एट्टी टू पर बैरल और उसके डॉलर एट्टी फोर पर बैरल की तरफ आता हुआ दिखाई पड़ेगा। और दोस्तों क्रूड से प्रॉब्लम सिर्फ इंडिया को है, क्योंकि इंडिया सिर्फ मतलब आई विल नॉट से कि सिर्फ इंडिया को है, इंडिया में प्रॉब्लम ज़्यादा इसलिए है क्योंकि इंडिया में क्रूड ज़्यादा बनता नहीं है, प्रोड्यूस नहीं होता। India is not so naturally rich. India में है तो बहुत सारी डाइवर्सिटी, इकोलॉजी में डाइवर्सिटी बहुत है, लेकिन as far as the natural resources goes India is not that rich. फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग निफ्टी के चार्ट पे हमको क्या दिखाई पड़ रहा है। सो निफ्टी के चार्ट को अगर आप थोड़ा सा डिटेल में स्टडी करें, इनफैक्ट मैंने दो तीन दिन पहले भी चीज़ डिस्कस करी थी कि निफ्टी फिफ्टी में आपको एक, एक हेड एंड शोल्डर का पैटर्न दिखाई पड़ रहा है। अब हेड एंड शोल्डर का पैटर्न मतलब दोस्तों सिंपल सा फंडा ये है कि अगर निफ्टी फिफ्टी समहाउ लास्ट वीक दोस्तों हमने डिस्कस किया था कि ट्वेंटी फोर एट हंड्रेड के लेवल्स आते हुए आपको दिखाई पड़ेंगे, यू रिमेंबर और नॉट। अब ट्वेंटी फोर एट हंड्रेड के लेवल्स तो आए और ट्वेंटी फोर एट हंड्रेड के लेवल से थोड़ा सा बाउंस बैक भी आया, लेकिन अब इंटरेस्टिंग चीज़ दोस्तों ये है कि अगर अनफॉर्चुनेटली अगर ट्वेंटी फोर एट हंड्रेड के लेवल्स ब्रीच कर जाते हैं तो मामला बहुत तेज़ी से वीक होता हुआ दिखाई पड़ेगा और नेक्स्ट वीक ही आपको ट्वेंटी क्लोज टू ट्वेंटी फोर थाउजेंड के लेवल्स आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं। क्योंकि हेड एंड शोल्डर का पैटर्न मतलब ये है कि क्लियर कट जो शोल्डर है वो शोल्डर आपको रेप्लिकेट होता हुआ दिखाई पड़ेगा। तो रेप्लिकेशन का मतलब ये है कि सीधे सीधे अगर आप देखें तो मोटा मोटा अगर आप देखें तो पाँच पाँच छः सौ पॉइंट की गिरावट, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड पहला लेवल है और twenty four thousand second level है जो कि आपको निफ्टी फिफ्टी में आता हुआ दिखाई पड़ सकता है as soon as twenty four eight hundred level is broken. अच्छा, जो लोग ये सोच रहे हैं कि मार्केट में तो ऑलरेडी बहुत करेक्शन हो चुका है, इतना इतना करेक्शन होने की क्या ज़रूरत है, इतना करेक्शन कैसे हो सकता है, तो दोस्तों आपको याद दिला देना चाहते हैं कि मार्केट पिछले दो सालों से इनफैक्ट करेक्ट ही नहीं हुआ है। हाँ, कंसोलिडेट ज़रूर हुआ है, आई विल नॉट से कि कंसोलिडेशन नहीं हुआ है। इनफैक्ट अभी जब से बीजेपी जीता है उसके पिछले अगर चार पाँच महीने देखें तो मार्केट कंसोलिडेट ही कर रहा था, लेकिन since the time BJP has won you know this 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 term, और अगर आप देखें तो अपनी की पूरी पूरी की मार्केट ट्वेंटी टू थाउजेंड से लेवल ट्वेंटी टू थाउजेंड से लेकर के ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड जा चुका है।
मतलब 20 परसेंट का run up in just two two and half months. अब दोस्तों इस प्रकार का अगर रनअप मार्केट दिखाएगी 20 परसेंट निफ्टी फिफ्टी इंटायरली, ये कोई स्टॉक नहीं है, ये निफ्टी फिफ्टी पूरा इंडेक्स है। ये पूरा इंडेक्स अगर भागेगा तो दोस्तों थोड़ा मोड़ा करेक्शन तो बनता है। और अगर आप देखें तो अपने हाई से जो सबसे पहला फिब लेवल है वो भी रिट्रेस नहीं हुआ है, which is twenty four thousand fifty one. तो यहाँ पर अगर आप देखें तो एक, एक कुछ हद तक रिट्रेसमेंट दिखाई पड़ रहा है at the level of twenty four fifty one. तो कहने का मतलब क्या है, जो भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि ट्वेंटी फोर एट हंड्रेड का लेवल अगर रीच करता है तो next level is twenty four four hundred and there after twenty four thousand, that is twenty four thousand zero five one. ये लेवल आपको एक्सपेक्ट करना चाहिए। अब दोस्तों अगर आप ये कह रहे हैं कि सर इसकी क्या गारंटी है, सो दोस्त जो चार्ट पे दोस्तों मुझे दिखाई पड़ रहा है वो मैं आपके सामने एनालाइज करने की कोशिश कर रहा हूँ। अब दोस्तों निफ्टी बैंक तो ज़्यादा दिनों का मेहमान है नहीं, एक महीने का मेहमान है, लेकिन कई सारे लोग सोच रहे हैं जो बैंक निफ्टी बिल्कुल ख़त्म हो गया। सो एक्चुअली बैंक निफ्टी ख़त्म नहीं हुआ है, बैंक निफ्टी की सिर्फ वीकली एक्सपायरी ख़त्म हुई है। और हो सकता है दोस्तों हम अभी भी निफ्टी बैंक को ही ट्रेड करें और इनफैक्ट हम लोग उसकी मंथली एक्सपायरी को ट्रेड करेंगे। दोस्तों हमारा निफ्टी बैंक को ट्रेड करना थोड़ा सा थोड़ा हमारा जो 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 स्ट्रैटेजी है निफ्टी बैंक को ट्रेड करने की वो थोड़ी सी अलग है। हम लोग कभी भी ज़ीरो हीरो ट्रेड नहीं करते हैं। अब ज़ीरो हीरो ट्रेड ना करने के कारण दोस्तों इस इस रूल के बाद कि वीकली एक्सपायरी खत्म होगी बिल्कुल भी इफेक्टेड नहीं है दोस्तों, क्योंकि जिस दिन एक्सपायरी होती है we we switch our positions to the to the next expiry. So overall मुझे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा है तो, बट हाँ एक चीज़ से मुझे थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा क्योंकि लॉट साइजेस बढ़ जाएंगे। That is something which is slightly negative, क्योंकि लॉट साइजेस बढ़ने का मतलब ये है जहाँ पर आप पहले चार लॉट ट्रेड कर पा रहे थे या फिर तीन लॉट ट्रेड कर पा रहे थे तो तीन की जगह पर सिर्फ आप एक ही लॉट ट्रेड कर पाएंगे। So this is something which is slightly negative. बाकी वीकली एक्सपायरी खत्म होने से अच्छा ही है। नॉट स्टैंडिंग दोस्तों बात करते हैं लोग निफ्टी बैंक के बारे में। सो निफ्टी बैंक में दोस्तों कई सारे लोगों को लग रहा होगा कि यहाँ कंसोलिडेशन चल रहा है। दोस्तों अगर आप इसको थोड़ा सा और डिटेल में देखेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा कि निफ्टी बैंक ये भी एक हेड एंड शोल्डर का पैटर्न बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अभी इसमें उतना पैटर्न क्लियर नहीं हुआ है, बल्कि I would say कि पैटर्न तो क्लियर दिखाई पड़ रहा है, लेकिन अभी थोड़ा सा नेक्स्ट शोल्डर बनना पूरा का पूरा बाकी है। तो हम लोग निफ्टी बैंक को थोड़ा सा पहले प्रीएम्प्ट कर रहे हैं। बट हाँ एक चीज़ बिल्कुल श्योर है कि निफ्टी बैंक में अगर 49,900 के लेवल है, क्रूशियल लेवल है, जब तक निफ्टी बैंक 49,900 मतलब अगर आप देखें ब्रॉडली तो 50,000 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं। हाँ 50,000 रीच अगर रीच कर देता है तो फिर कहानी काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाएगी और ये हेड एंड शोल्डर का पैटर्न जो ये नेक लाइन है वो ब्रीच होती हुई दिखाई पड़ेगी। सो ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें मेरा व्यू क्या निकल करके आ रहा है, तो मेरा व्यू निकल करके ये आ रहा है कि निफ्टी फिफ्टी में मामला थोड़ा सा ज़्यादा वीक है। ऐसा नहीं कि निफ्टी बैंक में स्ट्रॉन्ग है, है, है वीकनेस निफ्टी बैंक निफ्टी बैंक में भी, बट थोड़ा सा स्ट्रेंथ है फिफ्टी थाउजेंड के लेवल की। फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर अगर निफ्टी बैंक है तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बट हाँ ओवरऑल अगर आप देखें तो यहाँ पर एक चीज़ मैं हाईलाइट कर देना चाहता हूँ, जो ये ट्रेंड लाइन का सपोर्ट था जिसके ट्रेंड लाइन क्या बल्कि ये चैनल था जिसके बीच में निफ्टी बैंक ट्रेड कर रहा था। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इस चैनल को भी निफ्टी बैंक ने ब्रीच करने की कोशिश करी है। तो अगर ये टूट जाता है दोस्तों तो फिर पचास हज़ार पचास हज़ार पाँच सौ ये तो सीधे सीधे आता ही वो दिखाई पड़ रहा है। और इनफैक्ट अगर फिफ्टी थाउजेंड ब्रीच कर गया तो फिर कहानी ज़्यादा गंभीर हो जाएगी। सो ओवरऑल मार्केट में कोई बहुत बड़ा बुलिश व्यू बिल्कुल भी दिखाई नहीं पड़ रहा है। बी स्लाइटली केयरफुल। अब दोस्तों स्टार्टिंग में जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंडिया का जो इन्वेस्टमेंट है वो चाइनीज़ इकोनॉमी में जाने का रीज़न सबसे बड़ा ये है कि वहाँ पर स्टिमुलस मिल रहा है, वहाँ पर लिक्विडिटी कंसर्न नहीं है क्योंकि वहाँ पर इंटरेस्ट रेट्स को रिड्यूस किया जा रहा है। गवर्नमेंट चाहती है कि वहाँ पर ग्रोथ आए और इनफैक्ट अभी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का डेटा आया है वहाँ पर, जो इन्फ्लेशन एक्सपेक्ट किया गया था ज़ीरो पॉइंट सेवन परसेंट उससे कहीं ज़्यादा कम आया है, दैट इज़ ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट। मतलब वहाँ पर इन्फ्लेशन तो बचा ही नहीं है, तो वहाँ पर इंटरेस्ट रेट को और भी ज़्यादा कम करने की गुंजाइश है। Whereas if you talk about Indian markets, so Indian markets में तो वैसे इन्फ्लेशन ज़्यादा नहीं है, बट uh, अपना आर, आर बी आई ने और भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट स्टैंड लिया है, बट होपफुली दिसंबर के महीने में इंटरेस्ट रेट कम होना शुरू होंगे। नॉट विद स्टैंडिंग दैट दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो चाइना में अगर पैसा जा रहा है तो चाइना में चाइना की चाइना की इकॉनमी अगर स्ट्रांग होती है तो वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर वाले जो stocks हैं, कंपनीज़ हैं और जो मेटल वाली कंपनीज़ हैं उन पर आपकी नज़रें डेफिनेटली होनी चाहिए, क्योंकि अगर चाइना चाइनीज़ इकोनॉमी बूस्ट करती है तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर को भी बूस्ट करती है, सिर्फ चाइना के अंदर ही नहीं बल्कि वेरियस कंट्रीज़ में जहाँ पर चाइनीज़ कंपनीज़ काम कर रही हैं। तो उसके लिए मेटल की रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो मेटल के stocks पे आप नज़र रख सकते हैं। One of these metals is Tata Steel, जिस पे कि आप नज़र रख सकते हैं। इसके अलावा आप नज़र रख सकते हैं हिंडाल्को पे आप नज़र रख सकते हैं। हिंडाल्को का चार्ट भी बड़ा इंटरेस्टिंग दिखाई पड़ रहा है। मैंने थोड़ा सा सेफर बेट लेकर के नेल्को को स्टडी किया है। अब दोस्तों नेल्को को अगर आप देखें तो स्टॉक आपको 20 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। ना प्रमोटर होल्डिंग को देखें तो प्रमोटर होल्डिंग जैसा कि आप देख पा रहे हैं 51% की है, पब्लिक होल्डिंग 19% की है, मतलब जो 80% की होल्डिंग है वो स्ट्रॉन्ग हैंड्स में है। Now if you talk about the return on equity, solid return on equity है, करीब करीब साढ़े बारह परसेंट का रिटर्न ऑन इक्विटी है। मेटल की कंपनी होने के बावजूद इस कंपनी के ऊपर डेट नहीं है। दोस्तों इस समय अगर आप कोई भी मेटल स्टॉक पकड़ेंगे उसके ऊपर हैवी डेट आपको दिखाई पड़ेगा, क्योंकि ये कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस है, you know asset heavy business है। तो लेकिन इस कंपनी पे इंटरेस्टिंगली आपको डेट नहीं दिखाई पड़ रहा है। Return on capital employed is close to 17% which is massive. और साथ में दोस्तों 2% का डिविडेंड यील्ड भी ये स्टॉक ऑफर करता है। और सिंपल सी बात दोस्तों, जो स्टॉक अपने रिजल्ट्स अच्छे पोस्ट कर रहा है उन stocks पे हमें नज़रें रखनी चाहिए। अब दोस्तों स्टॉक के बारे में बात करें तो कंपनी ने 600 करोड़ के प्रॉफिट्स पोस्ट किए थे जून क्वार्टर में। सेल्स वाज 2800 करोड़। इनफैक्ट पिछले साल से कंपेयर करें तो प्रॉफिट्स में तो बहुत ही सॉलिड जंप था, ऑल्दो सेल्स में थोड़ा सा ड्रॉप था, but profits have risen too much. अच्छा, स्टॉक के बारे में बात करें दोस्तों तो स्टॉक पिछले करीब छः महीने से अगर आप देखें तो एक छोटे से जोन में कंसोलिडेट कर रहा है, जिसमें कि 170 से 180 के आसपास एक डिमांड जोन दिखाई पड़ता है।
और रेजिस्टेंस जोन वाज 200, 200 के आसपास आते ही, I will just one second, 170, 180 के आसपास demand zone, can you see it here, और 200, 210 के आसपास रेजिस्टेंस था। Can you see this? जैसे ही गिरता आता था गिर जाता था, जैसे पहुंचता था गिर जाता था। अभी दोस्तों अगर आप देखें तो पिछले महीने स्टॉक ने 200 के लेवल्स को ब्रेकआउट दिया है और स्टॉक अभी भी स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है। इनफैक्ट ब्रेकआउट के बाद जो रिट्रेसमेंट की प्रक्रिया है वो भी कंप्लीट हो गई है। रेंज ब्रेकआउट हो चुका है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग चार्ट दिखाई पड़ रहा है। Must study this stock. I am finding this stock as one of the high potential stock. But लेने से पहले, इन्वेस्टमेंट करने से पहले, इनफैक्ट किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की एडवाइस वगैरह ले लीजिएगा। My job is to explain things to you which is available in open domain. तो ये सारी सारी इन्फॉर्मेशन ओपन डोमेन में अवेलेबल है, इनको आप स्टडी करिए। नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों बंधन बैंक। अब दोस्तों बंधन बैंक को अगर आप देखें तो कई सारे लोग ये सोच रहे हैं कि ये स्टॉक तो uh, बहुत ख़राब स्टॉक है। दोस्तों स्टॉक ख़राब नहीं होता है, जो सिचुएशन होती है, जो, जो रेगुलेशंस होती हैं, जो सिनेरियो बनता है वो कंपनी का कभी-कभी रफ पैचेस में चला गया है, चला जाता है। तो कोई भी कंपनी नहीं चाहती कि मेरी कंपनी अंडर परफॉर्म करे, क्यों चाहेगी? वही हाल, हाल हुआ है दोस्तों बंधन बैंक के साथ में। बंधन बैंक का भी पूरा मैनेजमेंट भी चेंज हो चुका है। इनफैक्ट अगर बात करें स्टॉक की तो जो बुक वैल्यू है वो है one hundred thirty four rupees. Stock trade कर रहा है 210 के प्राइस में। इनफैक्ट कंपनी के अगेंस्ट कुछ इंक्वायरीज वगैरह भी चल रही थी, लेकिन दोस्तों कंपनी उस इंक्वायरी से भी बाहर आ गई है जिसमें कि कोई भी एलिगेशन कंपनी के ऊपर साबित नहीं हुए। तो ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें स्टॉक में क्या दिखाई पड़ रहा है, स्टॉक का मैं अभी आपको क्वार्टर का रिजल्ट दिखाऊंगा दोस्तों, तो फिर आपको मज़ा आ जाएगा। स्टॉक इस समय आपको देखें तो एक बहुत ही reasonable price to earning ratio पे चल रहा है विच इज़ 13। पूरी की पूरी इंडस्ट्री को अगर आप कंपेयर करें ना, you just compare it here, H D F C bank वगैरह तो ये तो बड़े बाप हैं, अगर इनको देखें तो बंधन बैंक बहुत ही छोटे, बहुत ही नॉर्मल वैल्यूएशन पे ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है विच इज़ 13। अगर बात करें कंपनी के रिटर्न ऑन इक्विटी की विच इज़ 11%, वहीं पर बात करें कंपनी के आ, आ, इसके अलावा डिविडेंड यील्ड को देखें 0.1 का डिविडेंड यील्ड भी है। रिटर्न ऑन इक्विटी और डेट इसके लिए लागू नहीं है क्योंकि ये बैंक है, बैंकिंग स्टॉक है। कंपनी ने अभी जून क्वार्टर में ऑल टाइम हाई सेल्स, मतलब all time high revenue over here as you can see here, this is the revenue tab, 5536 crore का all time high revenue post किया है। प्रॉफिट्स के बारे में बात करें 1063 crore all time high profits. Assets को देख लेते हैं, ग्रॉस एनपीए लोवेस्ट इन, uh, जितने भी क्वार्टर आपके सामने है पिछले 3-4 साल के, नेट एनपीए लोवेस्ट। सो आपको क्या दिखाई पड़ रहा है, एसेट क्वालिटी इंप्रूव हो रही है, प्रॉफिट्स बढ़ रहे हैं, रेवेन्यू बढ़ रहा है, लेकिन स्टॉक का प्राइस आपको उस प्राइस से मिल रहा है जिस प्राइस पे स्टॉक 2020 के क्रैश में था। मेरे हिसाब से दोस्तों स्टॉक को आपको स्टडी करना बनता है। A huge potential stock, very high potential stock, लेकिन Bandhan bank is again a very high risk stock also. ये H D F C bank नहीं है जो कि, आ, इंडिया का लीडिंग बैंक है। अगर आपके अंदर रिस्क एपेटाइट है, इसको स्टडी करिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से पूछ पाछ के तभी इन्वेस्टमेंट करिए।
एक और स्टॉक दोस्तों जिसको कि आप स्टडी कर सकते हैं, इसमें एक हैवी एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ रहा है दोस्तों। स्टॉक का नाम है उषा मार्टिन। अब दोस्तों ये कंपनी क्या करती है, ये कंपनी बनाती है स्टील वायर रोप्स, रोप्स बनाती है जो क्रेन वगैरह में यूज़ होते हैं, आपने देखा होगा जो क्रेन जिससे, जिस रोप से, मेटल की रोप से खींचती है। इसके अलावा मेटल की कई सारी, आ, कई सारी इलेक्ट्रिक फिटिंग्स भी बनाते हैं, कई सारी मैकेनिकल फिटिंग्स भी बनाते हैं, मशीन्स भी बनाते हैं कई सारी। स्टॉक के बारे में बात करें दोस्तों तो स्टॉक का जो पब्लिक होल्डिंग है वो है थर्टी फाइव का, थर्टी सिक्स परसेंट का। इसके अलावा प्रमोटर होल्डिंग 45% की है, कोई प्रमोटर होल्डिंग प्लेज नहीं है। Return on equity is close to 19%। Debt जैसा कि आप देख पा रहे हैं ज़्यादा है नहीं। Return on capital employed is close to 22%। Dividend yield is 0.6% which is not very high but not very less as well. ना अगर मैं आपको कंपनी के रिसेंट रिजल्ट्स को देखूं तो कंपनी ने अभी जून क्वार्टर में 826 करोड़ की सेल्स पोस्ट करी थी। I will not say lifetime high but yeah good enough. वहीं पर पिछले आ, कई सारे क्वार्टर से कंपेयर करें तो कंपनी के प्रॉफिट्स में भी इंप्रूवमेंट दिखाई पड़ रहा है। कंपनी ने 104 करोड़ के प्रॉफिट्स को भी पोस्ट किया था इन दी जून क्वार्टर। नाउ जैसे कि मैंने आपको बताया कि आ, ये सारी की सारी जो रिक्वायरमेंट हैं, इंडस्ट्रियल रिक्वायरमेंट्स, फिर चाहे वो स्टील वायर रोप्स हों या फिर कंस्ट्रक्शन मटेरियल हो, तो इन सब चीज़ों की रिक्वायरमेंट जब इकॉनमी इम्प्रूव करती हैं तो आपको इनकी डिमांड बढ़ती हुई दिखाई पड़ती है। तो इस स्टॉक को भी मैं चाइनीज़ इकॉनमी से रिलेट करने की कोशिश कर रहा हूँ। अब मैं गलत भी हो सकता हूँ दोस्तों, तो प्लीज़ आप अपने, अपने फ्रेंड से डिस्कस करिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से डिस्कस करिए। अब इस स्टॉक में देखें दोस्तों तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बहुत ही ज़बरदस्त एक्यूमुलेशन भी हुआ है। इसका मतलब सिंपल सी बात है कि स्टॉक में आ, कोई बड़ा प्लेयर एंटर किया है। स्टॉक 14% ऊपर था, अब 14% स्टॉक मेरे 10 20 50 100 शेयर खरीदने से या फिर आपके 500 700 800 शेयर खरीदने से स्टॉक 14% नहीं भागेगा। 14% स्टॉक तभी भागता है जब इसमें कोई एक बड़ा इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट करे जिसको कि पता हो कि कंपनी में कुछ बड़ा होने वाला है। सो इस स्टॉक को भी आप स्टडी कर सकते हैं। ये तीन स्टॉक हैं दोस्तों जिसको कि मैंने आपके साथ स्टडी किया। Everything, every information is nowadays available in open domain, it is just you have to find out, थोड़ा समय लगाना पड़ता है। वीडियो पसंद आया do not forget to smash the like button. और हेल्थ और टर्म इंश्योरेंस के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, संडे है, make use of that, insure your life, insure your, uh, insure your the future of future of your kids as well. So must watch these two videos. ये दोनों वीडियोस आपको काफ़ी हेल्प करेंगे and they are going to open a wide horizon as far as health and term insurance are concerned. Thank you so very much. Bye bye for now.